हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गाभिन पशुओं यानी प्रेग्नेंट गाय जो भैंस हैं उनको पेट के कीड़े मारने की अच्छी दवा, यानी गाभिन पशु को पेट के कीड़े मारने की कौन सी दवा बताऊंगा, दवा का नाम भी बताऊंगा, उसमें किस तरह के साल्ट आते हैं उसका भी बताऊंगा और कब कैसे प्रयोग करने से। बहुत इस तरह के जो पशुपालक हैं बार बार इस तरह कमेंट्स करते हैं कि सर हमारा पशु प्रेग्नेंट है तो उसमें कब हम उसकी डिवर्मिंग कराएं, उन्हें ये पता नहीं कि कब करानी चाहिए, कौन से महीने में यदि आप कराएंगे तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा, वह भी बताऊँगा, देने का तरीका भी बताऊँगा पूरी विधि से। यदि आपकी गाय भैंस में किस तरह के लक्षण यानी सिम्टम्स यदि आपको दिख रहे हैं तो उस स्थिति में आप अपनी गाय भैंस की डिवर्मिंग करवा देनी चाहिए। यदि आप नहीं कराएंगे तो क्या दिक्कतें पैदा हो सकती हैं उसके बारे में आज की वीडियो के अंदर डिटेल से बताया जाएगा। बहुत ही अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है, तो स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। पूरा देखेंगे तभी आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल पाएगा। देखो, जब भी यदि आपका प्रेग्नेंट पशु है, पेट के कीड़े मारने की दवा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप उसे प्रेग्नेंट गाभिन पशु को पेट के कीड़े मारने की दवा नहीं देंगे तो क्या क्या कमी देखने को मिलेगी वह मैं बता रहा हूँ। पशु कमज़ोर हो जाएगा, पर ब्लड के अंदर आरबीसी की मात्रा कम हो जाएगी, कई तरह के प्रोटोजोआ जनित रोग से ग्रसित हो जाएगा पशु। पशु में आप यदि कुछ जैसे दुधारू पशु है उनमें दूध की मात्रा कम हो जाएगी और साथ साथ में जो भी यदि आप उसे कुछ खिला पिला रहे हैं वह पशुओं के शरीर पर नहीं लग पाएगा। और सबसे मेन कारण उसमें पेट में पलने वाला जो बच्चा है वह पूर्णतः डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। कई बार उसकी शारीरिक विकृतियां भी उसके शरीर के अंदर ही पैदा हो जाएंगी। इसलिए आप जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनकी आप डिवर्मिंग समय पर ज़रूर करवाएं। इसी के साथ यदि आपका प्रेग्नेंट पशु है, उसकी आंखों से पानी आ रहा है, गीड़ आ रहा है, डिस्चार्ज आंखों से आ रहा है सफ़ेद सफ़ेद, तो आपको उसकी डिवर्मिंग करानी चाहिए। इसी के साथ यदि जो प्रेग्नेंट पशु हैं वो खांस रहे हैं, धांस रहे हैं, कई बार खांसते धांसते हैं, तो भी ये देखना चाहिए कि उनको डिवर्मिंग कराने की ज़्यादा ज़रूरत है। और कई बार पशुओं की जो शरीर पर जो स्किन है, त्वचा वह खुरदरी हो जाती है, चमक यानी अच्छी शाइनिंग नहीं ले पाती है, तो उस स्थिति में भी आपको उसकी डिवर्मिंग कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो इस तरह की जो मैंने आपको ये बातें बताई हैं, ये बातें आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है। जब पशु सुस्त रहता है, कमज़ोर रहता है, गोबर कभी पतला कर देता है, कभी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा करता है, तो उस स्थिति में भी ये देख लेना चाहिए कि पशुओं में पेट के कीड़े मारने की दवा देनी है। वैसे मेरे चैनल पर बहुत सी वीडियो बनी हुई है कि इस तरह के सिम्टम्स ये आपको मैंने शॉर्ट में बताए। इस तरह के सिम्टम्स यदि आपको देखने को मिल रहे हैं तो ये देख लेना चाहिए कि भूख भी पशुओं को नहीं लग रही है, तो आप उस पशु की डिवर्मिंग, अब डिवर्मिंग आपको कौन से साल्ट से करवानी चाहिए, तो सबसे पहले मैं जो आपको साल्ट बता रहा हूँ जो आता है जिस प्रकार से Fenbendazole, जो Fenbendazole साल्ट आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जिस तरह से ये पेनाक्यूर आती है, जिस तरह से ये आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिख रही है पेना क्यूर, जो कि टेबलेट आती है, इसके अंदर साल्ट आता है Fenbendazole. तो ये तीन ग्राम की एक बोलस आती है। तो जो यदि प्रेग्नेंट पशु हैं, गाभिन पशु हैं, उनमें आप इस साल्ट की दवा का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। कोई भी दिक्कत पशुओं में देखने को नहीं मिलेगी। गाय भैंस हैं उनमें आप इस बोलस का जो है तो आप तीन ग्राम आप इस बोलस का प्रयोग जरूर करवाएं। इसी के साथ साथ जैसे मेनकाइंड की आती है फेंडिकाइंड प्लस, जो आपको दिख रही है, इसके अंदर साल्ट आता है Fenbendazole एंड आयरमेक्टिन। यदि आपको Fenbendazole एंड आयरमेक्टिन साल्ट की बोलस मिले, ये जरूरी नहीं कि ये इसी कंपनी हो, कोई भी हो अच्छे ब्रांड की, उनसे जिसके अंदर साल्ट ये होना चाहिए, इस बोलस का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, जो कि इस तरह की ये बोलस आती है। तो ये एक बोलस जो गाभिन पशु हैं उनको आप एक साथ दे सकते हैं। आप देना कब है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, कौन से कितने महीने में कौन कौन सा महीना लगे उस स्थिति में आपको इनका प्रयोग करना चाहिए। पहले मैं ये साल्ट बता रहा हूँ कि साल्ट की आप प्रयोग कर सकते हैं, तो आप इस साल्ट की भी प्रयोग पशु में कर सकते हैं। इसी के साथ जो हाईटेक आती है आयरमेक्टिन, जिसके अंदर साल्ट आता है, जो विरबे की आती है, इसका भी प्रयोग पशुओं में करा सकते हैं। ये भी जो टेबलेट आती है, इस टेबलेट का प्रयोग पशुओं में करवाएं, जो कि 80 एम जी की टेबलेट आती है। इसलिए आइवरमेक्टिन भी प्रेग्नेंट पशु हैं उनको दे सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको बताता हूं जिस तरह से साल्ट आता है Oxfendazole, आइवरमेक्टिन, जिस प्रकार से केरस की आती है जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है, और अदर कंपनी की भी आती है Oxfendazole, आइवरमेक्टिन, इस साल्ट की से आप डिवर्मिंग करा सकते हैं। अकेला Oxfendazole आता है बाईस सौ एम जी में, एम सी जी में, उसका भी आप प्रयोग करवा सकते हैं। इसी के साथ साथ आती है Oxycloxanied Livamisole की बोलस आती है इस साल्ट की, Oxycloxanied Livamisole की, Oxycloxanied Livamisole हाइड्रोक्लोराइड, कई ब्रसेलिमेरियन, इस तरह की टेबलेट आती हैं, उनका भी प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। वह भी प्रेग्नेंट पशुओं के लिए सेफ रहती हैं और बेटर भी रहती हैं। इसी के साथ जिस तरह से ये लिक्विड आता है विरबेक हाईटेक, जिसके अंदर साल्ट आइवरमेक्टिन, ये प्रेग्नेंट पशुओं के लिए सेफ रहता है। इसकी डोज भी जैसे 400 के जी बॉडी वेट है तो आप ये 100 एम एल एक साथ दे सकते हैं। इसी के साथ जो नीलजान आती है जिसके अंदर भी साल्ट ये सभी आते हैं, Oxycloxanied, Livamisole हाइड्रोक्लोराइड, अदर जो साल्ट हैं इसके अंदर कॉपर, कोबाल्ट, जिंक ये भी आते हैं। ये भी 100 एम एल उन पशुओं में प्रयोग करवा सकते हैं जिन पशुओं का बॉडी वेट 400 के जी तक है, तो ये भी आप प्रेग्नेंट पशुओं को दे सकते हैं। इसी के साथ जो बेस्ट डिवर्मर आती है जिस प्रकार से जाइक्लोज बोलस, जो जाइक्लोज बोलस आती है जिसके अंदर साल्ट आता है Closantel, जो कि छः हज़ार एम जी की आती है, यानी छः ग्राम की एक बोलस आती है। इस बोलस का भी प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, जो इस तरह की ये बोलस आती है। तो ये कितना बॉडी वेट होता है, जिस तरह से 600 केजी बॉडी वेट को आप ये एक बोलस प्रयोग कर सकते हैं, और जैसे 300 केजी बॉडी वेट है तो इस बोलस का हाफ भाग, इसकी डोज आपको ज़्यादा नहीं देनी है। तो Closantel भी बहुत बेस्ट डिवर्मर है। जब कोई भी डिवर्मिंग यदि काम नहीं करी है तो इसमें आप Closantel, इस जाइक्लोज बोलस का भी प्रयोग पशु में करा सकते हैं। अब करवाना कब है? जब यदि आपका पशु प्रेग्नेंट हो जाता है तो उस स्थिति में जब पशु को हीट में लाते हैं तो उस स्थिति में डिवर्मिंग कराई जाती है। लेकिन प्रेग्नेंट होने के बाद में जैसे यदि आपके पशु में तीन महीने निकल चुके हैं तो उस स्थिति में आप पशु की डिवर्मिंग करा सकते हैं। कहने का मतलब है कि जैसे यदि आपका पशु प्रेग्नेंट हुआ तो उसके तीन महीने बाद में जब पशु तीन महीने का गाभिन हो जाता है तो उस स्थिति में आप उसकी डिवर्मिंग करा सकते हैं। जब पशु को छः महीने का हो जाता है तो आप उस स्थिति में डिवर्मिंग करा सकते हैं। कहने का मतलब है कि प्रेग्नेंट पशु की आप दो बार डिवर्मिंग करा सकते हैं। एक बार तो आपकी जब हीट में लाई थी उसमें हो चुकी थी, और एक आप उसकी तीन महीने की और एक बार वो छः महीने का हो जाए, छः सातवें महीने के बीच में आप उसकी डिवर्मिंग एक बार करवा लेनी चाहिए। उसके बाद में उस पशु की डिवर्मिंग नहीं करानी चाहिए। और डिवर्मिंग जब भी कराते हैं पशुओं को तो आप सुबह ही खाली पेट ही आप उस पशु की कराएं। और खाली पेट डिवर्मिंग कभी भी आप पानी में घोल करके या किसी बांट में न मिला करके न दें। डायरेक्ट यदि आप पशु को ओरली देते हैं तो उससे बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। बाद में दो से तीन घंटे बाद में आप उसे सूखा चारा डाल करके फिर दाना मिश्रण खिलाएं, बेटर रिजल्ट मिलेगा। और इसके साइड इफेक्ट भी इस तरह के हैं कि डिवर्मिंग में पशु पतला गोबर भी कर सकता है, एक दिन सुस्त भी रह सकता है, तो उससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये नॉर्मल प्रक्रिया पशु की डिवर्मिंग की होती है। इस तरह से ये जो बेस्ट जो मैंने दवा बताई है, ये दवा पशुओं की अच्छी डिवर्मिंग है। जो जितनी बताई है ये सभी तरह के पशुओं के लिए, गाभिन पशुओं के लिए सेफ रहती हैं। अब इसी तरह से आपको अदर भी चाहिए तो उसके बारे में आप नीचे जाके कमेंट में लिख सकते हैं। इधर कोई साल छूट गया है तो वह भी मैं आपके लिए डिटेल से वीडियो बना दूँगा। वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।